नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज जैसे कि एक सीरीज मैंने चलाई है कि जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि मारुति की कार्स में के लिए कौन-कौन सी cng kit बेस्ट है, जिसमें मैंने आपको पूरे तरीके से ऐसे बताया था कि 1000 सीसी के इंजन के लिए कौन सी बेस्ट रहने वाली है, इसी तरीके से 1200 सीसी के इंजन के लिए कौन सी बढ़िया किट है मारुति कार्स के लिए स्पेशली, और इसी के साथ 1400 सीसी, 1500 सीसी जैसे कि आपकी विटारा ब्रेजा, अर्टिगा और दूसरी सियाज, इन सब के लिए कौन-कौन सी cng kit बेस्ट रहेगी ताकि आपको बेस्ट परफॉर्मेंस के साथ-साथ बेस्ट माइलेज भी निकल सके, बेस्ट माइलेज भी मिल सके। तो दोस्तों उसी कड़ी में आज एक नया वीडियो मैं लेकर के आया हूं जिसमें मैं बताने वाला हूं कि सभी तरह की hyundai की जितनी भी कार्स हैं, Hyundai Motors की जितनी भी गाड़ियां हैं, चाहे वो हैचबैक हो, चाहे वो सेडान हो या फिर वो हो एसयूवीज, तो इनके लिए कौन-कौन सी cng kit ऐसी रहने वाली हैं जो इन गाड़ियों के लिए बेस्ट रहेंगी, जिनका परफॉर्मेंस hyundai की कार्स के ऊपर ऑसम निकल करके आता है, बेहतरीन निकल के आता है। तो दोस्तों शुरू कर लेते हैं, और शुरू करने से पहले कहना चाहूंगा कि अगर चैनल आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियो सीएनजी से, से संबंधित, आपकी गाड़ियों से संबंधित वीडियो मैं समय-समय पर इस चैनल पर लेकर के आता रहता हूं, ताकि आप इससे जागरूक बने रहें, आपको भरपूर जानकारी मिलती रहे। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों शुरू कर लेते हैं। जैसे कि मैं बता रहा हूं आपको कि cng kit जो है वो hyundai की कार्स के लिए कौन-कौन सी बेस्ट रहने वाली है जिनका परफॉर्मेंस एकदम एक नंबर निकल के आए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूंगा hyundai के पास जितनी भी हैचबैक कार्स हैं, हम हैचबैक से शुरू करेंगे और जाएंगे उसके बाद एसयूवी तक। इसमें ये भी बताऊंगा कि टर्बो इंजन्स के साथ cng kit लग सकती कि नहीं लग सकती, और कौन सी cng kit आपका, अ, किस गाड़ी के लिए बेस्ट है, और कौन सी इंडियन किट्स है और कौन सी कौन सी आपकी Italian किट है। तो दोस्तों सबसे पहले जो गाड़ियां आती हैं जो, अ, hyundai की आती हैं वो है, उनमें से है ग्रैंड आई टेन नियोस, सेंट्रो, इसी तरीके की और भी गाड़ियां हैं जो हैचबैक मॉडल्स हैं, अ, इसके आपके hyundai के। तो उनके लिए अगर आप कभी किट लगाते हैं, आफ्टर मार्केट आपको लगाने की ज़रूरत पड़ती है, तो देखिए उसमें आप, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप बीआरसी को चुनिए, लैंडी रेंजो को चुनिए, और साथ ही साथ अगर आप चुनना ही चाहते हैं इसमें तो टोमेसिटो भी आप इसमें लगा सकते हैं। देखिए सबसे पहली जो प्रेफरेंस रहेगी hyundai की कार्स में वो रहेगी आपकी बीआरसी और लैंडी रेंजो। जी हाँ, ये दोनों ही किट्स ऐसी हैं जो पेट्रोल ईसीयू हैं उनके साथ बहुत अच्छी कंपैटिबिलिटी होती है, इंजन के साथ बहुत अच्छी कंपैटिबिलिटी होती है और बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस निकालती हैं ये cng kit hyundai की कार्स पर।
आगे चलते हैं एक लेवल ऊपर अगर हम चलें तो आ जाती हैं hyundai की ही सेडान कार्स, जैसे कि ऑरा हो गई, hyundai की वरना हो गई, इसी तरीके की सेडान कार्स और भी हैं जो पेट्रोल मॉडल में आ रही हैं अभी भी, और जिसमें cng installation किया जा सकता है। तो दोस्तों इसमें मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप इसमें लगाते हैं तो आप इसमें सेलेक्ट कीजिएगा लोवेटो की EXR blue, जी हाँ, लोवेटो की COBD2। तो दोस्तों ये दो किट ऐसी हैं जो आपकी सेडान कार्स के लिए बेस्ट रहने वाली हैं, जिनको मैं बेस्ट बता रहा हूं। इसके बाद मैं आपको नंबर वाइज बता रहा हूं, आपको स्टेप वाइज बता रहा हूं कि अगर आपके एरिया में, आपकी लोकेलिटी में, आपके सिटी में एक किट अवेलेबल नहीं होती तो आप उससे फिर दूसरी कौन सी किट के लिए कह सकते हैं। सेडान कार्स में मैंने जैसे बताया आपको कि इसमें आप लोवेटो की EXR और लोवेटो की COBD2 दोनों में से कोई सी भी लगवा सकते हैं। अगर ये अवेलेबिलिटी नहीं है तो आप उससे लैंडी रेंजो के लिए भी बोल सकते हैं। ये भी बहुत बेहतरीन किट है आपकी सेडान कार्स के लिए। और अगर ये भी अवेलेबल ना हो तो उससे बोलिएगा टोमेसिटो अगर वो लगा सके तो। तो देखिए ये जो किट्स हैं ये काफी फाइन किट्स हैं आपकी hyundai की कार्स के लिए। इसमें भी अगर ऐसा होने को लगे या ऐसा, ऐसा अगर लगे आपको कि ये सारी ही किट्स अवेलेबल नहीं है मार्केट में, और बहुत जगह अवेलेबल होती भी है बट बहुत डीलर नहीं लगा पाते हैं इसको, जस्ट because इसकी सेटिंग्स जो होती है, इसका जो प्रोग्रामिंग होती है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है in compare of Indian kits के। इंडियन किट्स को सेटिंग करना और Italian प्रॉपर जो 100% इंपोर्टेड Italian है उनको सेटिंग करना, उनकी जो है कॉन्फ़िगरेशन करना, वो थोड़ा सा टफ रहता है, उसका कॉम्प्लिकेशन रहता है थोड़ा सा उसमें। तो अगर ये नहीं मिल पाती है आपको तो फिर आप आ सकते हैं इंडियन किट्स पे, वो भी मैं बता देता हूं आपको। इसके बाद पहले एक स्टेप और ऊपर कर चल के कंप्लीट कर लेते हैं। अब आती है एसयूवीज, जिसमें आ गई आपकी क्रेटा आ जाती है। जी हाँ, एसयूवीज में हम कौन सी किट लगाएं, वेन्यू आ जाती है hyundai की। तो देखिए अगर आपकी गाड़ी नॉन टर्बो है, चाहे वो क्रेटा है चाहे वो वेन्यू है, तो आप इसमें सिमिलर किट जो मैंने आपके लिए सेडान के लिए रिकमेंड की है वही किट आप इसमें आप है, अपनी जो है एसयूवीज में लगवा सकते हैं। बट अगर आपकी जो कार है वो टर्बो इंजन के साथ है, वेन्यू है या दूसरी कोई भी गाड़ी है, चाहे वो हैचबैक हो, चाहे वो सेडान कार हो और चाहे वो आपकी एसयूवी हो, एसयूवी हो, अगर वो आपकी टर्बो इंजन के साथ आ रही है तो फिर उसके लिए मैं आपको अभी कोई किट रिकमेंड नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मेरे पास इसका फीडबैक अभी तक नहीं है, मेरे पास इसका लाइव एग्जाम्पल नहीं है, मैंने इसको खुद टेस्ट नहीं किया है। आ, टर्बो इंजन्स के ऊपर, खासकर hyundai के। अगर आपसे कोई कहता है कि hyundai की वेन्यू में वो किट लगा करके देगा, अच्छी परफॉर्मेंस के साथ देगा, गारंटी लेगा कि परफॉर्म अच्छा करेगी सालों साल, तो आप उस पर जा सकते हैं, लगा सकते हैं। अगर कोई कहता है टर्बो इंजन्स के साथ आपकी कोई सी दूसरी गाड़ी है और लगा करके देगा, तो आप उससे बात करके लगवा सकते हैं। बट मैं आपको जानकारी उतनी ही दूंगा जितनी मेरे पास है, जितनी मेरे पास सटीक है। अभी बात कर लेते हैं आगे कि अगर ये किट्स की अवेलेबिलिटी नहीं है या कोई डीलर के मना करता है इन किट्स को लगाने के लिए, तो आप इंडियन किट्स में से कौन सी चुन सकते हैं। तो दोस्तों जो मैं इंडियन किट रिकमेंड करना चाहूंगा वो आपको सिर्फ हैचबैक और सेडान कार्स के लिए ही करना चाहूंगा, एसयूवीज के लिए नहीं। तो हैचबैक में आप यूज करिए मीजो की प्रीमियम, ऑटोमोटो भी इसमें आप लगा सकते हैं, मोटोजेन लगा सकते हैं, और साथ ही साथ एक एचआर के जो एचआर के नाम से आती है आप उसको भी इसमें इंस्टॉल करा सकते हैं। ये चारों ही किट आपका जो हैचबैक कार्स हैं इनमें परफॉर्मेंस उतना बेहतरीन तो आप नहीं कह सकते अगर मैं कंपेयर करूं Italian किट के, बट हाँ 99% आपको वही क्वालिटी मिलेगी जो आपको Italian किट में मिलती है। अगर इसकी अच्छे से इंस्टॉलेशन हो, अच्छे से सेटिंग हुई हो, कॉन्फ़िगरेशन अच्छे से हो रखा हो लैपटॉप से, तो बहुत अच्छी इसकी परफॉर्मेंस निकल के आती है इन किट्स की। साथ ही साथ बात करते हैं अब हैच साथ सेडान कार्स के लिए, जो कि hyundai की सेडान कार के लिए अगर आपको कोई Italian किट नहीं मिल रही तो इंडियन किट कौन सी लगाएं। तो देखिए इसमें भी आप इंडियन किट अगर सेलेक्ट करना चाहें तो एचआर की आप लगा सकते हैं, हाई राइज इसमें आप लगवा सकते हैं इसका मोटोजिन का, और साथ ही साथ आप लगवा सकते हैं मीजो का प्रीमियम। ये तीनों किट काफी अच्छी किट मानी जाती हैं। और साथ ही साथ मैं दोस्तों इनके बारे में बता दूं कि इनके साथ साथ जो ऑटोमोटो है, ग्रीको है, डीजी फ्यूल है, ये सब एक दूसरे की पेरेंट और एक दूसरे की चाइल्ड कंपनी ही है। तो इसमें आपको ये सोचने की जरूरत नहीं कि ग्रीको, ई ग्रीन, डीजी फ्यूल और मोटोजिन और मीजो में का कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। सेम सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं ज्यादातर की cng Kits, और एक दो को अगर छोड़ दिया जाए तो बहुत ए बी के सॉफ्टवेयर पे ये लोग काम करते हैं। सारी जितनी भी cng Kits हैं ये Italian एक सॉफ्टवेयर है, ए बी ने डिजाइन करके दिया, उसी पे सारा कुछ ये रन होता है। तो इसको अगर आप लगाते हैं तो इन पे भी आपका परफॉर्मेंस अच्छा आएगा। बट ये है कि अगर आप Italian किट को पहले प्रेफरेंस देते हैं अपनी सेडान और एसयूवीज के लिए, तो ये बेहतर परफॉर्मेंस देने के लिए जानी जाती है, एक आ, मतलब बेहतरीन माइलेज के लिए जानी जाती है। बट हाँ, आप हैचबैक कार में लगा रहे हैं तो इंडियन किट्स भी आप लगाइए, बेधड़क लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सेडान में आप इंडियन लगा रहे हैं तो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, लगभग लगभग सेम सिमिलर से ही परफॉर्मेंस निकलेगी। बट आप एसयूवीज में सिर्फ और सिर्फ आप कोशिश करिए कि Italian किट ही इंस्टॉल कराएं। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दिए कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, और हाँ बेल आइकन प्रेस करना भी ना भूलें। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक, जल्दी मिलूंगा किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें, सुरक्षित चलें।